इस्राइल और लेबनान के हिजबुल्ला समू के बीच तीखे हमले जारी हैं इस्राइल ने हिजबुल्ला के ठिकानों पर करीब 16 सो हमले किये हैं इनमें से जादा महिलाओं और बच्चे समेट 500 से जादा लोगों की मौत हो गई है जबकि 1700 से जादा लोग खायल हुए हैं इसके जवाब में हिजबुल्ला ने इस्राइल पर 300 रौक इड़ाग दिये ये हमला बीचे 18 साल में हिजबुल्ला का इस्राइल पर सबसे बड़ा हमला बताया गया हिजबुल्ला ने इस्राइल के लिबनान पर भीशड हमले के जवाब में किया इस बीच इराक में इस्लामिक प्रतिरोध ने ड्रोन से जॉर्डन घाटी में हुए इस्राइली सेने ठीकानों को निशाना बनाया समू ने अपने टेलिग्राम चैनल के ज़र ये ताजा हमलों की जानकारी दी है प्रतिरोधी गुटो ने बताया कि ड्रोन हमला गाजा में फिलिस्तीनियों के समर्थन में और इस्राइल के खिलाफ प्रतिरोध जारी रखने के लिए किया गया दावा तो ये भी है कि इस्राइल के डिफेंस सिस्टम लडाकों के ड्रोन को रोकने में विफल रहे इसके चलते रेमन एयर बेस पर जबरदस धमाका हुआ है इसके इलाके में भी शणाग लग गई इसराइली मीडिया की माने तो ये पहली बार है जब इराकी प्रतिरोड ड्रोन ने रेमन एयर बेस पर हमला किया है इराकी लड़ाकों यही नहीं रुके इन गुटों ने उत्तर में एक महत्वपूर्ण लक्ष के खिलाव भैंकर अल अरकप क्रूज मिसाइल से एक और हमला किया लड़ाकों ने इसराइल के कबजे वाले गुलान हाइट्स में एक रणनीतिक साइट पर भी आप्रेशन चलाया प्रतिरोड ने बताया कि उसने अल अरपज कामिकेज ड्रोन से जादा तर हमला किया समू ने कहा कि ड्रोन हमला उन नरसंगहारों के प्रतिशोद में था जो इसराइल निहत्थे फिलिस्तिनी नावरी को खिलाफ कर रहा है लड़ाके कबजे वाली भूमी पर महत्वपूर्ण जगों को निशाना बनाना और नश्ट करना जारी रखेंगे बता दे कि इराक का इसलामिक प्रतिरोद तब से इसराइली ठिकानों पर हमले कर रहा है जब से इसराइल ने बीते साल अक्टूबर की शुरुआत में गाजा पर नरसंगहार युद शुरू किया था इसके लावा प्रतिरोधी लड़ाके गाजा में अमेरिकी समर्थन के प्रतिशोद में इराक और पडोसी सीरिया में अमेरिकी सैने ठिकानों पर भी हमला कर रहे हैं इस बीच इराकी प्रतिरोद ने बड़ा दावा किया है समूह ने कहा कि लेबनान के खिलाफ इसराइल की किसी भी संभावित जमीनी कारवाई के खिलाफ हिजबुल्ला के साथ मिल कर सीधा टकराफ करेंगे इराकी प्रतिरोध ने ये फैसला कताइब हिजगुला, हरकत हिजगुला, अलनुजाबा और कताइब सयद अलशुहादा जैसे बाकी इराक में समुहों के कमांडर के साथ बैठक के बाद लिया है आपको बता दे कि इसराइल ने लेबनान पर हमलों की रफ्तार लगातार बढ़ाई है बीते सुमवार को इसराइली लड़ाक विमानों ने लेबनान के कई शहरों और गावों पर हमले किये थे जरी बातर बातर बातरों शुमझ विमानों रड़ाबध म 1950 मैं पर ग्नीशन भीते की विमाने लेबनान ने बांपड़ाबूेत्टर आफ़ाज विमान्म Darren